हेलो गाइस, नमस्ते, प्रणाम एंड सत श्री अकाल टू ऑल। और आज के व्लॉग में कुछ नया करने वाले हैं। आज करेंगे अपनी गाड़ी को डिटेल। थोड़ा लंबा प्रोसेस है <clears throat> तो मुझे I think पूरी गाड़ी डिटेल करने में दो दिन लगेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि हम कैसे करने वाले हैं, कौन कौन से प्रोडक्ट यूज़ करने वाले हैं और उन प्रोडक्ट्स की इन्फॉर्मेशन और उनको ख़रीदने के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। तो ज़रूर ये वीडियो पूरी एंड तक देखें, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और देखते हैं कैसा होता है काम, कैसे शुरू करते हैं और कैसे एंड होता है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी का हाल। देखो जी,
कर दो पीछे।
हाँ कर रहा हूँ अभी पीछे। तो अभी मैं साफ़ करूँगा एक प्रेशर वॉशर से, क्योंकि यहाँ पे हाल बहुत बुरा है और प्रेशर वॉश ही चाहिए। इवन रिम्स भी बहुत गंदे हैं। तो चलो देखते हैं कहाँ तक पहुँचते हैं।
So guys, हमारा होम detailing का प्रोसेस वन पूरा है, मतलब कि हमने washing कर लिया है। तो अभी इसके बाद हम करेंगे इसकी कंपाउंडिंग, बिल्कुल माइल्ड कंपाउंड से, क्योंकि बहुत ज़्यादा scratches मेरे को दिख नहीं रहे हैं। उसके बाद हम करेंगे इसको polish and then last coat करेंगे वैक्स का, ताकि पॉलिश एकदम सील्ड रहे। जैसे देखते हैं यहाँ पे कुछ scratches हैं, सो let's see अगर इन पे काम होता है तो कैसे होता है। बाकी सिंस मैं रेगुलरली पॉलिश करता रहता हूँ तो अभी भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी शाइन है। गुड मॉर्निंग गाइस। तो सीन ऐसा है कि कल मैंने गाड़ी धो ली थी पूरी और आज मैं बाकी प्रोसेस करूँगा इसका। तो जैसे कि मैंने बताया कि पूरी detailing का काम तीन लेयर्स में होगा। <coughs> सॉरी, तो पहला होगा कि मैं इसको कम्प्लीटली बफ करूँगा माइल्ड कंपाउंड के साथ, बिल्कुल माइल्ड। तो मैं यूज़ करने वाला हूँ scratch out उसके लिए। सो, हम देखेंगे कि ये वाले scratches जाते हैं या नहीं जाते हैं। उसके बाद हम करेंगे इसको पॉलिश और थर्ड प्रोसेस होगा वैक्स, वैक्स coating. तो अभी मैं पहला वाला शुरू करने वाला हूँ which is scratch out compound. देखते हैं कितनी स्मूथ होती है सरफेस, swirl marks जाते हैं या नहीं जाते। भाई सरफेस कंपाउंड सरफेस कंपाउंड करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ scratch out और ये बफिंग मशीन जिसके ऊपर एक वूल पैड है, थ्री एम का वूल पैड मैंने यूज़ करा है। सो मेक श्योर यार आप अच्छी क्वालिटी का वूल पैड यूज़ करें, अदरवाइज़ वो आपके सरफेस रफ कर सकता है अगर आपका बहुत बेसिक सा हो। And always use a nice polishing pad as well.
तो गाइस बफिंग के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी एक्सेस कंपाउंड बच गया है, तो जिसको हम क्या करेंगे, माइक्रोफाइबर क्लॉथ से वाइप कर दो। अगर आपकी कार ज़्यादा पुरानी नहीं है तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप बहुत ज़्यादा देर बफिंग करें। सो सी I think काफ़ी स्वर्ल मार्क्स रिमूव हो चुके हैं और आप एक्सेस कंपाउंड माइक्रोफाइबर क्लॉथ से निकाल दें। तो guys scratch out compound use करने के बाद हमें ऐसा कुछ रिजल्ट मिला है। तो अभी अगला स्टेप है पॉलिश, तो उसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ एमवे सिलिकॉन ग्लेज। और जैसे कि मैं पहले बताया कि हम पार्ट वाइज करेंगे, तो पहले मैं बोनट एरिया करूँगा, then front bumper, fenders और फिर बाकी एरिया करेंगे। तो उसके लिए मैं ये वाला बफिंग पैड यूज़ करने वाला हूँ। इसको आप थोड़ा पहले पॉलिश से वेट कर लीजिए और फिर यूज़ कीजिए। एंड मेक श्योर आपका सरफेस क्लीन हो, कोई इस पर मिट्टी विट्टी ना हो, नहीं तो ये बफिंग के टाइम पे स्क्रैचेस पड़ने का डर है।
इसको आप माइक्रोफाइबर क्लॉथ से थोड़ा सा रब कर लें इवनली हर जगह पे, क्योंकि कई बार क्या होता है जो आपका बफिंग पैड है इसके ऊपर एक एरिया में ज़्यादा लग जाता है और फिर वहाँ से ये स्पैटर होना शुरू हो जाता है आसपास। तो आप अपनी गाड़ी की कंडीशन के हिसाब से कर सकते हैं कि अगर आपको एक कोट चाहिए या दो कोट चाहिए, तो I think इतना बहुत है। तो गाइस Liquid Polish coating भी हो गई है एंड बहुत ही अच्छी शाइन आई है। तो अभी सिर्फ मैंने बोनट एरिया किया है, सी the shine. तो गाइस मैंने आधे बोनट पे carnuba wax लगाया है, थर्ड कोटिंग है ये। तो इस साइड अभी कुछ नहीं लगाया है, अभी पहले इस तरफ काम करेंगे। तो बेसिकली क्या करेगा ये आपकी कोटिंग जितनी भी आपने करी है उसको सील कर देगा एंड थोड़े टाइम के लिए वेदर प्रूफ बना देगा। तो मैंने यूज़ करा है इसके लिए Formula One, the good old, जो हम बचपन से यूज़ कर रहे हैं। <laughs> सो मेक श्योर आप एक अच्छे क्वालिटी वाला वैक्स यूज़ करें। तो फाइनल वैक्स कोटिंग भी कर दी है हमने Carnauba wax Formula One use करके, और अब एकदम मस्त लग रही है गाड़ी। तो इसका बेनिफिट जैसे मैंने बताया ये है कि आपकी जो पहली दो कोटिंग्स है उसको ये प्रॉपरली सील्ड रखेगा और थोड़ा टाइम तक वेदर प्रूफ रखेगा। I know ये दिखता मज़ेदार है सारा काम, बट है ये बहुत मुश्किल। <laughs> सो मेक श्योर आपके पास बहुत सारा टाइम हो और वीकेंड का टाइम हो जब आप शुरू करें अपनी गाड़ी पे। तो बाकी मैं आपको जब पूरी कार कार हो जाएगी उसकी मैं आपको फ़ोटोज़ दिखाऊंगा।
तो guys we are done here. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक दबा दो, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक कर दो, और कुछ नहीं पसंद आया तो बताओ क्या चीज़ नहीं पसंद आई, कहाँ पे इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। और कुछ अगर है आपका टॉपिक जिसके ऊपर आप चाहते हो कि मैं कुछ इन्फॉर्मेशन दूँ तो बताओ, मैं कोशिश करूँगा कि मैं उस पर एक वीडियो बनाऊँ। तो बाकी गाइस अबाउट detailing, आप बाहर भी करवा सकते हैं, प्रोफेशनल डिटेलर से करवा सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे प्रोफेशनल डिटेलर्स हैं आजकल, बट वो काफ़ी पैसे चार्ज करते हैं। I mean पंद्रह बीस हज़ार नॉर्मल एक कार के लिए आपका लग जाएगा। तो अगर आपको शौक़ है और आपके पास इक्विपमेंट है तो आप घर पे कर सकते हैं। एंड I would suggest कि आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो पे किसी और टॉपिक पे। बाय। अगला नंबर इसका है, इसका तो बहुत ही बुरा हाल है।